पेट्रोल और डीजल की कीमतें जल्द कम हो सकती हैं। सरकार पेट्रोल और डीजल पर excise duty घटाने पर विचार कर रही है। सेंट्रल बोर्ड ऑफ डायरेक्ट टैक्सेज यानी CBIC के चैयरमैन अजीत कुमार ने इस ओर इशारा किया है। अभी पेट्रोल पर 32 रुपये 90 पैसे प्रति लीटर जबकि डीजल पर 31 रुपये 80 पैसे excise duty लगती है। पिछले काफ़ी समय से पेट्रोल और डीजल पर excise duty कटौती की मांग की जा रही थी, क्योंकि पिछले कुछ महीनों में पेट्रोल और डीजल की कीमतों में बेतहाशा बढ़ोतरी हुई है। कई राज्यों में तो पेट्रोल का भाव 100 रुपये प्रति लीटर को पार कर गया था। हालांकि क्रूड की कीमतों की नरमी के चलते 1 अप्रैल से पेट्रोल और डीजल की कीमतें स्थिर हैं। दिल्ली में पेट्रोल का भाव 90 रुपये 56 पैसे जबकि डीजल की कीमत 80 रुपये 87 पैसे प्रति लीटर है। ऐसे ही मुंबई में 1 लीटर पेट्रोल की कीमत 96 रुपये 98 पैसे जबकि डीजल की 87 रुपये 96 पैसे प्रति लीटर है। कोलकाता में पेट्रोल का भाव 90 रुपये 77 पैसे जबकि डीजल की कीमत 83 रुपये 75 पैसे है। ये देश के 3 शहरों का पेट्रोल और डीजल का भाव है। अगर पेट्रोल और डीजल की कीमतों की तुलना पिछले साल से करें तो 14 अप्रैल 2020 को दिल्ली में पेट्रोल का रेट 69 रुपये 59 पैसे प्रति लीटर था, यानी साल भर में पेट्रोल 20 रुपये 97 पैसे प्रति लीटर महंगा हो चुका है। डीजल भी 14 अप्रैल को 62 रुपये 29 पैसे प्रति लीटर था, यानी डीजल भी साल भर में 18 रुपये 58 पैसे प्रति लीटर महंगा हो चुका है। पेट्रोल और डीजल की कीमतों में बड़ा हिस्सा excise duty और VAT का होता है। पेट्रोल की कीमतों में 60% हिस्सा सेंट्रल एक्साइज और राज्यों के टैक्स का होता है, जबकि डीजल में ये 54% होता है। अब आपको बताते हैं कि इन टैक्सों के जरिए सरकार ने कितनी कमाई की है। पेट्रोल और डीजल पर केंद्र सरकार का टैक्स कलेक्शन पिछले 6 सालों में 300% बढ़ा है। 2019-20 में डीजल पेट्रोल पर 2,13,000 करोड़ रुपए का टैक्स कलेक्शन हुआ और वहीं साल 2020-21 के शुरुआती 11 महीनों में 2,94,000 करोड़ रुपए का टैक्स जमा हुआ। यानी पेट्रोल और डीजल पर excise duty से केंद्र सरकार ने मोटी कमाई की है। लेकिन अब सरकार पेट्रोल और डीजल पर excise duty घटाकर आम जनता को राहत देने पर विचार कर रही है।